दोस्तों, बात करने वाले हैं सीडीएसएल कंपनी के बारे में। आपको बताना चाहूँ कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी मानी जाती है, लेकिन एक बुरी खबर इस कंपनी के अंदर निकल कर आई है। आपको बताना चाहूँ कि लगभग तिरालीस मिलियन से ज़्यादा इन्वेस्टर्स की डिटेल लीक कर दी गई है। तो केवाईसी आम है ये कंपनी, और जिस तरीके से अब तक का आउटलुक हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिला, तो बड़ी हलचल आपको आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकती है। तो अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्टॉक मार्केट के अंदर। कोई भी तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको देखने को मिलती हैं बाज़ार के अंदर, तो हलचल आपको शेयर के अंदर देखने को ज़रूर मिलती है। दोस्तों, बताना चाहूँ कि देश की नामी गिरामी कंपनी सीडीएसएल जब इस तरह का कोई कारनामा करती हुई नजर आती है तो काफ़ी सारे रिटेल निवेशक कतराते हैं उस कंपनी के अंदर खरीदारी करने से, और काफ़ी सारे निवेशक जो पहले से ही उस कंपनी के अंदर खरीदारी किए हुए हैं तो वो भी कहीं ना कहीं माल बेचकर ओवरऑल निकल जाते हैं। तो लगभग चार करोड़ से ज़्यादा के इन्वेस्टर्स आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं, और जिस तरह की हरकत इस कंपनी ने की है, लगभग पिछले दस दिनों के अंदर दो बार ये कंपनी डेटा लीक कर चुकी है। तो यहाँ पे साइबर एक्स नाइन की टीम ने जो है इस जो इस रेस्क्यू को जो है अंजाम दिया है। देखिए, बड़ी हलचल आपको शेयर के अंदर तो देखने को मिलेगी ही। काफ़ी सारे निवेशक नए हैं तो उनके लिए मैं बता देता हूँ कि आखिरकार ये जो सीडीएसएल कंपनी है, है क्या। तो सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड इसका फुल फॉर्म है, और ये सेबी रजिस्टर्ड डिपॉजिटरी कंपनी है। सीडीएसएल वेंचर्स लिमिटेड एक तरीके से केवाईसी पंजीकरण एजेंसी है। देखिए, जो आगे एक्शन इस कंपनी के ऊपर लिया गया तो यहाँ पे सीवीएल ने तुरंत एक्शन इस कंपनी के ऊपर लिया और तत्काल कार्रवाई करते हुए अब जो डेटा लीक हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा था तो फिलहाल की डेट में तो उसे कम कर दिया है। दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरह की ये कंपनी है, कंपनी का बैकग्राउंड आपने जान लिया है, कंपनी के फंडामेंटल बहुत ही अच्छे हैं और शेयर के अंदर भी अब तक हम लोग को अच्छा खासा रुझान देखने को मिला। लेकिन आपको बताना चाहूँ कि जब सबसे पहले इस कंपनी ने ये खबरें रिपोर्ट की थी कि डेटा लीक हो चुका है और उन्नीस अक्टूबर को इस कंपनी ने ये रिपोर्ट की थी, लेकिन लगभग सात दिन लग गए इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। तो दोस्तों, इस कंपनी से इस तरह की उम्मीद नहीं करके चल सकते हैं कि इतना समय लगे। सेबी रजिस्टर्ड कंपनी है और काफ़ी जो है ज़्यादा संख्या में हमें निवेशक इस कंपनी के अंदर दिखाई देते हैं, तो उनकी उम्मीदों को एक तरफा करते हुए ये कंपनी इस तरह की हरकतें अंजाम देती हुई नजर आई। अब देखिए, बात करते हैं शेयर प्राइस की, तो चौदह सौ चौहत्तर रुपये के आसपास इस समय कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, खबरें बाजार के अंदर आती हैं, रिएक्शन हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी का स्टॉक क्रैश हो जाएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। लगातार मजबूती इस शेयर के अंदर हम लोग को अब तक देखने को मिली और गजब के रिटर्न इस कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आए। पिछले अगर छः महीने की बात करते हैं तो लगभग तिरासी परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है और अगर पिछले एक साल का मोमेंटम देखें तो गजब के रिटर्न इस कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आए। लगभग दो सौ दस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है।
आपको बताना चाहूँ कि लॉन्ग टर्म में ये शेयर बहुत ऊपर जाने वाला है, बशर्ते तमाम ऐसी खबरें, फंडामेंटल क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी का प्रदर्शन, साथ ही में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रदर्शन हम लोग को अच्छा दिखना चाहिए। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर कर लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.